Hello everyone, Good morning, All are happy and fine also? That's good, चलिए, आई हम हिंदी की कक्षा में अगला कार्य शुरू करते हैं, क्या है अगला वर्क? सही शब्द चुनकर खाली स्थान भर्ये, ठीक है? तो हमने यहां कुछ शब्द लिखे हैं, जिनको बाग के के अनुसार हमें चुनना है और खाली स्थान में भर्ना है, चलिए, पहले इसके हैडिंग लिखते हैं, क्योंकि अगर मैं पूरा लिखूंगे, तो बहुत लंबी हैडिंग हो जाएगी, जो आप लिखने पाओगे, इसलिए सिरफ खाली स्थान भर्ये ही लिखेंगे, ओके? खाली, खाली, आधस, थाथा, न क्या बना यह? श्थान, खाली, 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 और भर्व, री ए कालिस्थान भर्ये ठीक है? तो नमबर एक पर का ल आ काला देश आ या अ के नमबर टू अ न न आनार र अनार व देश खा नमबर टी अबस्ट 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 या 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 डेश चान मन का नेश्ट डेश्ट का कर हर नज मान डेश्ट का कहना मान नमबर छे पर पर नमबर देश्ट याद याद कर र नमबर देश्ट नमबर याद नमबर याद नमबर याद लाद याद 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 कर कर याद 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 का का अगला है नमबर याद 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 कर याद स स स मा नू ना ठीक है? तो यह हमने लिखे हैं वाग के जैसा कि आप देख रहे हैं इनमें बीच बीच में क्या है? खाले जैगे हैं खाले स्थान है जिसे हमें इन शब्दों को चुनकर भरना है ठीक है? चलिए नमबर एक पढ़ते हैं काला डैश आया तो काला में हम क्या लिखेंगे? हमने यह लिखा है बादल तो यहां हम बादल लिख देंगे बाद द लिख और बादल को क्रोस्ट कर देंगे ठीक है? नमबर दो पर देखिए अनार वर डैश खा अनार और क्या खाएंगे हम साथ में? आम तो यहां पर हम आम फिल कर देंगे अनार वर आम खा और आम को क्रोस्ट कर देंगे चलिए अगला है अब डैश चल तो अब पाठ चल माला चल, माता चल तारा चल, बाजार चल भी हो सकता है गाजर चल नहीं हो सकता या पाठ शाला चल लेकिन हम यहां क्या फिल करेंगे? पाठ शाला चल अब पाठ शाला को क्रोस्ट कर देंगे? आकाश में डैश चमका क्या चमका? तारा देखे तारा तारा चमकते हैं ना राद को आस्मान में? तो तारा को यहां से क्रोस कर देंगे क्रोस का मेनिंग है हम ने इसको यहां पर फिल कर लिया है अब इसका टर्न ओवर हो गया दुबारा से इसकी बारी नहीं आएगी डेश का कहना मान किसका कहना मान? माता का कहना मान माता का कहना मान अब इसकी बारी आप पढ़िए अपना डेश याद कर तो नमबर एक पर हमने लिखा है पाठ अपना पाठ पाठ में जो हम पढ़ रहे हैं तो हमें भी अपना पाठ रोज का पाठ रोज याद करना चाहिए ना? चलिए इसको कर कर देते हैं लाला एक देश लाया लाला एक माला लाया माला लाया अगला है नमबर आठ पर डेश का हलवा खा तो हमारे पास दो अप्शन बचे हैं बाजार और गाजर तो बाजार का हलवा तो नहीं हो सकता गाजर का हलवा बनाते हैं न? यहां पर लिखेंगे गाजर का हलवा खा और आखिर में हमारे कास एक की ओप्शन बचा है बाजार बाजार जाकर सामान लाव ठीक है? तो आप सबको भी इसी तरह से यह खाली स्थान भरों का आज का काम सुन्दर सुन्दर हें राटिंग में लिखना है और इसकी रेडिंग भी करने है ओके?